हेलो एवरीवन, तो कैसे हो सारे स्टूडेंट्स। तो यूपी वाले जितने भी बच्चे हैं उनके दिमाग में है कि दो चीज़ें चल रही हैं। एक तो एफडब्ल्यू सीट क्या होता है, सबसे पहली चीज़ है एफडब्ल्यू सीट होता क्या है, एंड एक और चीज़ चल रही है कि इनकम सर्टिफिकेट किन बच्चों को अपलोड करना है। ठीक है, ये दो डाउट्स बच्चों के दिमाग में चल रहे हैं, दोनों डाउट्स को क्लियर करूंगा इसी वीडियो के अंदर। ठीक है, दोनों डाउट्स को जल्दी से क्लियर करते हैं। उससे पहले एक गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, लगभग दस दस हजार बच्चे देख रहे हो यार, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे। कर लिया करो, दस हजार बच्चे भी कर देंगे तो जल्दी से हम फिफ्टी के क्रॉस कर लेंगे। ठीक है, अब आ जाते हैं यार अपनी मेन बात पे, मेन मुद्दा जो हमारा है, what is F W seat. ठीक है, एफ डब्ल्यू सीट का मतलब क्या है कि हर प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर, हर एक प्राइवेट कॉलेज के अंदर फाइव परसेंट का सीट का रिजर्वेशन होता है एफ डब्ल्यू वाले बच्चों के लिए। ठीक है, फाइव परसेंट का सीट का रिजर्वेशन। अब एफ डब्ल्यू का मतलब क्या है, एफ डब्ल्यू सीट पता चल गया। फी वेवर, फी वेवर का मतलब क्या है कि जो टोटल ट्यूशन फीस है, हर कॉलेज की एक ट्यूशन फीस होती है। यानी कि मान लो अगर किसी कॉलेज का फीस जो है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, ठीक है, एक लाख बीस हजार रुपए अगर किसी कॉलेज की फीस है तो लगभग एक लाख रुपए उसका ट्यूशन फीस होता है। ठीक है, उसके अलावा और भी चार्जेस होते हैं। ठीक है ना, तो आपका जो ट्यूशन फीस है, तो अगर किसी बच्चे को एफडब्ल्यू सीट मिल जाती है, ठीक है, एफडब्ल्यू सीट अब लेने के लिए एलिजिबल कौन से कैंडिडेट्स होते हैं, ठीक है ना। अब पहले अभी बताऊंगा, एफडब्ल्यू सीट मिल जाती है फिर क्या फायदा निकल करके आएगा। एलिजिबल कौन होते हैं, जिनके भी फादर की इनकम, ठीक है ना। बच्चे पूछते हैं मैं अपना इनकम सर्टिफिकेट बनवाऊं या फादर का, ऑब्वियसली आप तो कमाते नहीं हो तो फादर का ही बनवाओगे ना। तो जो आपके फादर की इनकम है वो सिक्स लाख से कम हो, कितना, सिक्स लाख से अगर आपकी फादर की इनकम कम है, then जाकर के आप लोगों को जो है एफडब्ल्यू सीट के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हो, पहली चीज। ठीक है, तो इनकम सर्टिफिकेट आपने बना लिया। अब पोर्टल पे जो है कौन से बच्चे जो होंगे वो जिनको जो है इनकम सर्टिफिकेट अपलोड करना है, वो उन्हीं बच्चों को करना है जो एफडब्ल्यू सीट पे येस करेंगे। ठीक है ना, वहां पे आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम पे येस पूछता है, येस और नो, तो वहां अगर आप येस करते हो तो इनकम सर्टिफिकेट मांगेगा, अगर आप नो करते हो तो इनकम सर्टिफिकेट नहीं मांगेगा। ठीक है, दूसरा डाउट आता है कि हमारा जो इनकम सर्टिफिकेट है वो कब तक वैलिड रहता है, तो आपका यूपी के अंदर जो है थ्री ईयर के लिए वैलिड रहता है। ठीक है ना, तीन सालों के लिए आपका वैलिड रहेगा, so don't worry for that. एक और चीज रही कि अगर मान लो आपको एफडब्ल्यू सीट मिल जाती है, ठीक है, वैसे जिनकी अच्छी रैंक भी हो, क्योंकि आपको पता है पांच परसेंट सीटें हैं, तो पांच परसेंट सीटों में अगर आपकी अच्छी रैंक है तभी जाकर के मिल पाएगा। और हाँ, उनको मिलती है जिनकी थोड़ी अच्छी रैंक हो, अगर मिल जाता है ना तो मौज आ जाती है बच्चों की। एक लाख बीस हजार में से एक लाख हट गया, एक लाख हट गया, तो बीस हजार रुपए में आप पूरा एक साल का कॉलेज कर रहे हो। यानी कि टोटल एक पूरे की बात करूं, अगर किसी कॉलेज की फीस छह लाख रुपए है तो लगभग आप पांच लाख तो दोगे ही नहीं, एक लाख में आपका पूरा का पूरा इंजीनियरिंग हो गया। तो अब बताओ एफडब्ल्यू सीट में मजा आया? आया मजा? तो यही एक फायदा है एफडब्ल्यू सीट का, बस यही है कि रैंक अच्छी होनी चाहिए और ये सबसे अच्छी चीज है, ठीक है ना। I hope so कि आपके सारे डाउट्स एफडब्ल्यू सीट और इनकम सर्टिफिकेट को लेकर के क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कुछ डाउट्स बचता है तो कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हो। बट हाँ, आपको एक चीज बताना चाहूंगा यार कि चाहे आपको एफडब्ल्यू सीट लेनी हो, चाहे आपको कुछ भी चॉइस फिलिंग करनी हो, ठीक है, इसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपको किसी ना किसी मेंटर का, किसी ना किसी गाइडेंस का, किसी ना किसी बड़े सपोर्ट का, कि जिसके थ्रू आप लोग अपनी अच्छे से चॉइस फिलिंग कर पाओ। क्योंकि यहां पे बथेरे कॉलेज है और इतने कॉलेजों में अच्छा कॉलेज ढूंढना ये सबसे डिफिकल्ट टास्क होता है। अगर आपको अच्छा कॉलेज चाहिए और अच्छा कॉलेज ढूंढना है, हमारे काउंसलिंग सपोर्ट में ज्वाइन हो जाओ। इसका प्राइस ट्रिपल नाइन है। व्हाट्सएप ग्रुप देखो यार, यहाँ पे व्हाट्सएप ग्रुप में ऑलरेडी 120 से ज्यादा स्टूडेंट्स इसमें ज्वाइन हो चुके हैं। आप क्या इंतजार कर रहे हो, जल्दी से ज्वाइन करो। ट्रिपल नाइन रुपीज है, बाद में प्राइस भी बढ़ जाएगा। फिर सोचते हैं बच्चे आगे चले जाते हैं, फिर सोचते हैं यार अब ले लेता हूं, उस ऐसा सोचना ही क्यों, जल्दी से ज्वाइन करो, ठीक है, और चैनल सब्सक्राइब कर लेना। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।